हर इंसान के जहन में पंजाब में एक ही शब्द है बदलाव, change and change is not necessarily progress बदलाव necessarily progress नहीं होता लेकिन अगर वो जीवन बेहतर कर दे और प्रगती की जोर चला जाए तो फिर जो बेहतर है उसे सुविकारा सब ने और आज मुद्दा ये है कि अगर पंजाब में माफिया मरता ह तो पंजाब की income होती है और वो एक कल्यानकारी स्टेट में तब्दील हो सकता है अब जो proven माफिया है वो सिद्धू को हराने यहां आए और उन्हें मू तोड़ दवाब मिल रहा है हर रोज मिल रहा है इनकी तरफ जाना is a retro gate step इनकी तरफ जाना मतलब आप पिछले 25 साल की की तरफ जा रहें आप प्रगती की तरफ नहीं विकास की तरफ नहीं आप बर्बादी की तरफ जा रहें इसलिए लोग यह समझते हैं कि हमें एक सिस्टम को बदलना है और वो सिस्टम और माफिया को जिस नहीं कर सकते इस माफिया को जाना होगा जिस पुल पे आप बैठे हैं आग से करीब करीब दस साल पहले परकाश सिंग बादल के साथ मेरी लड़ाई हुई थी और मैं यहां मरण वरत के उपर बैठने आया था आपको सबको याद होगा जो अमरचत से मैंने तै कर लिया मेरी घरवाली भी मुझे कहें नहीं नहीं अपनी सरकार है लेकिन मैं देही दाव पे लगा के यहां आया था पादल रात को इस्तिक्बाल किया और हर अखबार में खबर चपी कि यह पांचों पुल बनेगे ऐसा मीसना बुड़ा है कि एक महीने बाद बदल गया यह लोग नकारात्मक हैं लोगों के काम रोक देते हैं तांके किसी को क्रेडिट न मिले यह क्रेडिट का सवाल नहीं आपने अ पटे पटे हैं यह कैप्टन अमरिंदर सिंग बादल्स और तू साइड्स ऑफ दे सेम कॉइन वह आया उसको मैंने 170 करोड रुपए दिये अमरिच सर की जमीने भी की थी 170 करोड रुपए दिये पांचों पुलों के उसने नीचे से मेसेज दे दिया सिद्दू के काम रोक द हैं और आज देखिए यह कंप्लीट है मैं जाके देख रहा हूं अगर आज ही शुरू करना पड़ा मैं आज ही शुरू करते हैं यह मेरा सपना था और ऐसे मैंने करीब करीब 12-15 पुल बनवाए आप समझ दीजिए यह किछलू चॉंक भी तभी मैंने बनवाया था लेकिन एक फोरेस्ट चॉंक बार बार रंडिंगा लगाते हैं मतलब यह लकीर लंबी नहीं करते अपनी यह दूसरों की लकीरे मिटाते हैं लोगों के काम रोक दो क्रेडिट किसी लीडर को उठने मत दो तो यह इनकी राजनीती है इसलिए प्रगती शील राजनीती के लिए यह म मैंने क्या किया मत और आगे पांच साल में क्या करूँ लागों सिदू एक दूसरे को उटपटांग बोलके मुदों से भटकाने नहीं आया सारी उमर मैंने मुद्द्वों पर पहरेदारी की हो और आने वाले समय में भी Fil dave कि मुद्दों के ही ओंगे और मुद्दे में उठाता रहूंगा सबसे बड़ा सवाल है कि हम माफिया को खत्म करेंगे या नहीं क्योंकि ह chilli वो माफिया के जेव में जो पैसे जाते हैं वो अगर स्केट के खजाने में आते हैं तो पंजाब खुशाल हो जाएगा खुशाली की राह पे चल देगा और एक बार उल्टी राह पे चल दो तो सीधी राह पे आना मुश्किल होता है लेकिन उसका रोड मैप गेम प्लैन दिया है तो हमारी महलाओं को मिलेगा सम्माद पेटियों को मिलेगी पढ़ाई और हर पढ़ाओं पे इनाम और सम्माद शिकायत निवारन प्रणाली मेरे साथ डारेक्ट संपर्ण एक सो सतर सरकारी सुविदाएं फ्री आपके कंप्यूटर पे डिजिटल पंजाब में मजदूर भलाई यते शेरी रोजगार दी गैरेंटी पांच लाग रोजगार हर साल एक लाग हर साल एक लाग छे महीने वें जोनगे सारे कच्चे मकान पूरे यह सरकारी जो कुछ भी है यह सारा कुछ लिखा हुआ है आप देख लीजिए इसमें यह भी लिखा हुआ है यह देखो यह 13 पॉइंट है जो मैंने कहा था बाबा नानक के नाम पे 13 13 ठीक है उसके आगे अमरे सरी हिस्ट के लिए क्या किया और क्या करने जा रहा है यह सारा आपके साथ पढ़ा है अब मैं यह पंडारी पुल जाके देखूँगा और यह मैं आपको बता दूँ के बादलों की तरफ और कैप्टन की तरफ जाना मतलब बैक गियर लगाना और अगर बदलाव की तरफ जाना है तो यह शक सामने खड़ा है प्लैन के साथ नीती बद योजना बद तरीके से इसलिए मैं कहता हूं कि आज आप उपर इमानदारी बिठाएंगे इमानदारी नीचे तक जाएगी और उपर आपने चोर बिठा रखे थे 25 साल नीचे तक और आपके सामने ही आजाएगा